हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। क्लास सिक्स की ज्योग्राफी की बुक के सारे चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं और क्लास सेवेंथ की बुक का पहला चैप्टर भी कंप्लीट हो चुका है। आज सेकेंड चैप्टर है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये ज्योग्राफी की आठवीं क्लास है, यानी इसकी पहले सात क्लास हो चुकी हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं अपने टॉपिक पर। पहले चैप्टर में पर्यावरण के बारे में पढ़ा था, स्थल मंडल, जल मंडल, जीवमंडल और वायुमंडल के बारे में पढ़ चुके हैं। आज पढ़ेंगे हमारी पृथ्वी के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी पृथ्वी एक गतिशील ग्रह है। इसके अंदर एवं बाहर निरंतर परिवर्तन होता रहता है। क्या आपने कभी सोचा है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में क्या है? तो आज पृथ्वी के आंतरिक भाग के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पृथ्वी का आंतरिक भाग लिखा है, एक प्याज की तरह पृथ्वी भी एक के ऊपर एक संकेंद्री परतों से बनी है। पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत को पर्पटी कहते हैं। यह सबसे पतली परत होती है। यह महाद्वीपीय संहति में 35 किलोमीटर एवं समुद्री सतह में केवल 5 किलोमीटर तक है। तो ये रही पर्पटी, इस चित्र में भी देख लीजिए, ये सबसे ऊपर, ये सबसे ऊपरी परत है पर्पटी। महाद्वीपीय संहति में मुख्य रूप से सिलिका एवं एल्युमिना जैसे खनिजों से बनी बनी है, इसलिए इसे सी एल, सी से सिलिका और एल से एल्युमिना कहा जाता है। महासागर की पर्पटी मुख्यतः सिलिका एवं मैग्नीशियम की बनी होती है, इसलिए इसे सिमे, सी से सिलिका और मैं से मैग्नीशियम कहा जाता है। पर्पटी के ठीक नीचे मेंटल होता है जो उनतीस सौ किलोमीटर की गहराई तक फैला है। इसकी सबसे आंतरिक परत क्रोड है। तो पर्पटी के ठीक नीचे मेंटल है, चित्र में भी देख लीजिए ये। उसके बाद ये सबसे जो निचली परत है वो आंतरिक क्रोड है, जिसकी त्रिज्या लगभग पैंतीस सौ किलोमीटर है। किसकी? आंतरिक क्रोड की। यह मुख्यतः नि, निकल एवं लोहे की बनी होती है इस तथा इसे निपे नी से निकेल तथा पे से फेरस कहते हैं। केंद्रीय क्रोड का तापमान एवं दाब काफी उच्च होता है। अब शैल एवं खनिज के बारे में जान लेते हैं। पृथ्वी की पर्पटी अनेक प्रकार के शैलों से बनी है।
पृथ्वी की पर्पटी बनाने वाले खनिज पदार्थ के किसी भी प्राकृतिक पिंड को शैल कहते हैं। शैल विभिन्न रंग, आकार एवं गठन की हो सकती है। मुख्य रूप से शैल के तीन प्रकार हैं, तो ये इन तीनों प्रकारों को याद रखना है। आग्नेय शैल जिसे इग्नियस कहते हैं, अवसादी शैल सेडिमेंट्री शैल, इसी को सेडिमेंट्री कहते हैं, एवं कायांतरित शैल मेटामॉर्फिक शैल। तो ये इसके तीन प्रकार हैं शैल के, आग्नेय, अवसादी और कायांतरित। इन तीनों को याद रखिएगा। द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है, इस प्रकार बने शैल को आग्नेय शैल कहते हैं। जो मैग्मा होता है जब वो ठंडा होकर ठोस रूप ले लेता है तो इस प्रकार से जो शैल का निर्माण होता है उसे कहते हैं आग्नेय शैल। इन्हें प्राथमिक शैल भी कहते हैं। आग्नेय शैल दो प्रकार की होती है, अंतर्वेदी एवं बहिर्वेदी शैल। क्या आप ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा की कल्पना कर सकते हैं? वास्तव में आग की तरह लाल द्रवित मैग्मा ही लावा है, जो पृथ्वी के आंतरिक भाग से निकलकर सतह पर आ जाता है। जब ज्वालामुखी फटती है तो अंदर का जो लावा होता है वो द्रवित मैग्मा बन जाता है और पृथ्वी के आंतरिक भाग से निकलकर सतह पर आ जाता है। यह तेजी से ठंडा होकर ठोस बन जाता है। पर्पटी पर इस प्रकार से बने शैल को बहिर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। यानी ज्वालामुखी जब फटती है तो उससे लावा बाहर निकलता है और जब वो लावा ठंडा हो जाता है तो जिस जिस शैल का निर्माण होता है उसे बहिर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। इसकी संरचना बहुत महीन दानों वाली होती है। उदाहरण के लिए बेसाल्ट। दक्कन पठार बेसाल्ट शैलों से ही बना है। आगे देखते हैं, द्रवित द्रवित मैग्मा कभी-कभी भूपर्पटी के अंदर गहराई में ही ठंडा हो जाता है, तो इस प्रकार से बने ठोस शैलों को अंदर अंतर्वेदी आग्नेय शैल कहते हैं। यानी जब लावा बाहर होकर ठंडा हो जाए मैग्मा तो जो शैल बनती है उसे बहिर्वेदी आग्नेय शैल, और कभी-कभी क्या होता है वो पर्पटी के अंदर ही ये गहराई में ठंडा हो जाता है, तो इस प्रकार जो शैल बनती है उसे अंतर्वेदी आग्नेय शैल कहते हैं। धीरे धीरे ठंडा होने के कारण ये बड़े दानों के का रूप ले लेते हैं। ग्रेनाइट ऐसे ही शैल का एक उदाहरण है। लेई मसालों तथा दानों का चूर्ण बनाने के लिए जिन अपघर्षण पत्थरों का उपयोग होता है वे ग्रेनाइट के बने होते हैं।
यानी जो सामान पीसने के लिए जो ग्रेनाइट का पत्थर के जो बड़े बड़े पार्ट होते हैं वो ग्रेनाइट के ही बने होते हैं, जिनसे मसाले हैं और भी चीज़ें पीसी जाती हैं। तो वो किससे बने होते हैं? ग्रेनाइट। शैल लुढ़क कर, चटक कर तथा एक दूसरे से टकरा कर छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाती है। इन कणों को अवसाद कहते हैं। यानी शैलें जो हैं कभी कभी लुढ़क जाती हैं, चटक जाती हैं, एक दूसरे से टकरा जाती हैं, तो इन तो ये टकराने के कारण टूट जाती हैं। तो इन जो ये छोटे कणों में जो टूट जाती हैं तो इनको कहते हैं अवसाद। कण होते हैं उनको कहते हैं अवसाद। ये अवसाद हवा, जल आदि के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाकर जमा कर दिए जाते हैं। ये अदृढ़ अवसाद दबकर एवं कठोर होकर शैल की परत बनाते हैं। इस प्रकार के शैलों को अवसादी शैल कहते हैं। यानी अवसादों के इकट्ठा होने से जो शैल बनती है उसे अवसादी शैल कहते हैं। उदाहरण के लिए बलुआ पत्थर रेत के दानों से बनता है। इन शैलों में पौधों, जानवरों एवं अन्य सूक्ष्म जीवाणुओं जो कभी इन शैलों पर रहे हैं के जीवाश्म भी हो सकते हैं। आगे देखते हैं। आग्नेय एवं अवसादी शैल उच्च ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैलों में परिवर्तित हो जाती हैं। उदाहरण के लिए चिकनी मिट्टी स्लेट में एवं चूना पत्थर संगमरमर में परिवर्तित हो जाता है। यानी जो आग्नेय और अवसादी शैल हैं ये ताप और दाब के कारण परिवर्तित हो जाती हैं और परिवर्तन के बाद जो शैलें बनती हैं उन्हें कायांतरित शैल कहते हैं। जैसे चिकनी मिट्टी है वो स्लेट में और चूना पत्थर संगमरमर में परिवर्तित हो जाता है। शैल हमारे लिए बहुत उपयोगी है। कठोर शैलों का उपयोग सड़क, घर एवं इमारत बनाने के लिए किया जाता है। आम पत्थरों का उपयोग कई खेलों में करते हैं। उदाहरण के लिए सात पत्थर, पिट्ठू, चिबिड्डी, स्टापू या किटकिल, पांच पत्थर, गिट्टी आदि। आप अपने दादा दादी, माता पिता, पड़ोसियों आदि से पूछकर कुछ अन्य खेलों की जानकारी प्राप्त करें। आगे देखते हैं। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि किन्हीं निश्चित दशाओं में एक प्रकार की शैल चक्रीय तरीके से एक दूसरे में परिवर्तित हो जाते हैं। एक शैल से दूसरे शैल में परिवर्तन होने की इस प्रक्रिया को शैल चक्र कहते हैं। आप जानते हैं कि द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस आग्नेय शैल बन जाता है, ये पढ़ चुके हो ऊपर। ये आग्नेय शैल छोटे छोटे टुकड़ों में टूटकर एक स्थान से दूसरे स्थान स्थान पर स्थानांतरित होकर अवसादी शैल का निर्माण करते हैं।
ताप एवं दाब के कारण ये आग्नेय एवं अवसादी शैल कायांतरित शैल में बदल जाते हैं। अत्यधिक ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैल पुनः पिघल कर द्रवित मैग्मा बन जाती है। यह द्रवित मैग्मा पुनः ठंडा होकर ठोस आग्नेय शैल में परिवर्तित हो जाता है। तो इस यही चक्र यहाँ पे बना हुआ है। जैसे आग्नेय शैल द्रवित मैग्मा ठंडा हुआ, आग्नेय शैल का निर्माण हुआ, उसके बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में ये टूट गई तो ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित हो गई, तो तब निर्माण हो गया अवसादी शैल का। उसके बाद ताप एवं दाब के कारण आग्नेय और अवसादी शैल में परिवर्तन हो गया तो ये बन गई कायांतरित शैल। उसके बाद अधिक ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैल पुनः पिघल कर द्रवित मैग्मा बन गई। उसके बाद द्रवित मैग्मा जब ठंडा हुआ तो फिर से आग्नेय शैल का निर्माण हो गया। तो इस प्रकार ये शैल चक्र चलता रहता है। आगे देखते हैं, शैल विभिन्न खनिजों से बनी होती है। खनिज प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले पदार्थ हैं जिनका निश्चित भौतिक गुणधर्म एवं निश्चित रासायनिक मिश्रण होता है। खनिज मानव जाति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कुछ का उपयोग ईंधन की तरह होता है, जैसे कोयला, प्राकृतिक गैस एवं पेट्रोलियम। इनका उपयोग औषधि एवं उर्वरक में भी होता है, जैसे लोहा, एल्यूमिनियम, सोना, यूरेनियम आदि। तो ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। इसके सही विकल्प देख लीजिए और मिलान। द्रवित मैग्मा से बने शैल हैं, तो द्रवित मैग्मा से कौन से शैल बनते हैं? आग्नेय शैल। पृथ्वी की सबसे भीतरी परत है क्रोड। सोना, पेट्रोलियम एवं कोयला किसके उदाहरण हैं? तो ये खनिज के उदाहरण हैं। शैल जिसमें जीवाश्म होते हैं कहलाती है अवसादी शैल। पृथ्वी की सबसे पतली परत है तो वो है पर्पटी। मिलान देख लीजिए, तो मिलान दो पेज में ही दिए गए हैं। क्रोड जो है वो सबसे भीतरी परत है, यानी पांच नंबर से इसको मिलाया जाएगा। खनिज है इसका एक निश्चित, ये खनिज वाला चौथे नंबर से। शैल सड़क एवं इमारत बनाने के लिए उपयोग दूसरे से, और सीएल सिलिका एवं एल्यूमिना, यानी ये वाला इस। तो आज का चैप्टर यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।